Good morning dear students. हम चैप्टर सेकंड पढ़ रहे थे, जिसमें हमने कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स के बारे में पढ़ लिया था। आज हम फैट्स स्टार्ट करेंगे। देखो, फैट क्या होते हैं? Like carbohydrates, fat are also made up of carbon, hydrogen and oxygen. Carbohydrate की तरह फैट जो होते हैं वो भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बने होते हैं। They are also energy giving food. ये भी हम क्या है, एनर्जी गिविंग फूड है। They give more energy than carbohydrates. जो फैट्स होते हैं वो कार्बोहाइड्रेट की अपेक्षा ज्यादा एनर्जी देते हैं। They actually give twice the energy as compare to carbohydrate. ये कार्बोहाइड्रेट की कंपैरिजन में दुगनी एनर्जी देते हैं। That is why they are known as energy bank of our body. इसीलिए इसको हमारी बॉडी का एनर्जी बैंक भी कहा जाता है। एनर्जी बैंक किसको कहा जाता है? फैट्स को। ठीक है, फैट्स हमें किस किस से मिलती है? जैसे कि मिल्क से, बटर से, चीज से, कोकोनट, सनफ्लावर, वेजिटेबल ऑयल से। ये सभी से क्या होता है, हमें फैट मिलती है। अभी देखो सोर्सेज ऑफ फैट, फैट के सोर्सेज क्या क्या हैं? Fats store in our body keep us warm. जो फैट्स होती है वो हमारी बॉडी में स्टोर हो जाती है और हमारी बॉडी को गर्म रखती है। Fats come from plant as well as animals. Fats जो होती है वो हमें प्लांट से भी मिलती है और एनिमल्स के थ्रू भी फैट्स मिलती है। Fats are present in milk, cheese, meat, butter etcetera. The fat that are obtained from animal are known as animal fats. देखो, जो एनिमल से हमें फैट मिलती है, जैसे कि दूध से, घी से, मक्खन से, इन सबसे जो भी फैट मिलती है वो क्या होती है, एनिमल्स फैट कहलाती है। इसके अलावा जो फैट हमें प्लांट से मिलती है, पौधों से मिलती है, वो क्या कहलाती है, वेजिटेबल फैट से। Fats are also present in plant sources such as dry fruits, coconut, peanuts, sunflower, vegetable oil etcetera. They are called vegetable fats. जो हमें वेजिटेबल्स या जो प्लांट्स से हमें जो फैट मिलती है वो क्या कहलाती है, वेजिटेबल फैट्स। तो यहाँ पे आपको टू टाइप की फैट बताई हुई है, animal fat and vegetable fat. अब देखिए नेक्स्ट है आप हमारा विटामिन्स। विटामिन्स क्या होते हैं? Vitamins are required for carrying out various biochemical reaction in our body. जो भी जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट्स है, विटामिन्स है, मिनरल्स है, ये सभी हमारे बॉडी के लिए हेल्पफुल होते हैं। इनसे हमारे बॉडी वर्क करती है proper. They are required to keep our body fit and healthy. Vitamin जो होते हैं वो हमारे बॉडी को फिट और हेल्दी रखते हैं। Though they are required in small quantities, their deficiency may lead to a disease. Vitamin जो होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर कम मात्रा में होते हैं, लेकिन इनकी जो कमी होती है वो क्या करती है, हमारे बॉडी के अंदर डिजीज मतलब रोग उत्पन्न कर देती है। देखिए आगे, Vitamin are vital as they help to fight against disease and protect our body in many way. Vitamin क्या करते हैं? हमारे बॉडी को जो डिजीज होती है, जो बीमारियाँ होती है, उनसे फाइट करने के लिए हमारी हेल्प करते हैं। Vitamin A help in keeping eyes and skin healthy. Vitamin, vitamin काफी प्रकार के होते हैं, जैसे vitamin A, vitamin B, vitamin C, D, E, K, ठीक है ना। तो अभी देखो जो विटामिन ए है, इनमें कुछ के आपको एग्जाम्पल दे रखे हैं और कुछ से होने वाली डिजीज के बारे में बता रखा है, तो उनको आपको लर्न करना है। जैसे vitamin A help in keeping eyes and skin healthy. जो विटामिन ए होता है वो क्या करता है, हमारी आँखों को, आँखों की जो रोशनी होती है ना, वो विटामिन ए के ऊपर डिपेंड करती है। एंड स्किन हेल्दी, हमारी स्किन को हेल्दी रखता है। अगर विटामिन ए की कमी हो जाती है तो हमें क्या, हमारी जो आँखें कमजोर होती है, जो अंधापन रोग होता है, वो किससे होता है? विटामिन ए की कमी से। Vitamin B is required for proper growth. Vitamin B किसके लिए है? प्रॉपर ग्रोथ के लिए। बॉडी की जो प्रॉपर ग्रोथ है, जो बॉडी की वृद्धि हो रही है हमारे शरीर की, वो किस पे डिपेंड करती है? विटामिन बी पे। Vitamin C help in keeping gums, skin and teeth healthy. जो विटामिन सी होता है वो हमारी त्वचा, दांतों के लिए, मसूड़ों के लिए जरूरी होता है। Vitamin D strength the bone. जो विटामिन डी होता है वो क्या करता है, हमारी बॉडी, हमारी जो बोन्स होती है, जो हड्डियाँ होती है, उनको स्ट्रांग बनाता है। Vitamin E help in body function and develops resistance against infection. जो विटामिन ई होता है वो क्या करता है, हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से बचाता है। अभी देखो लास्ट में vitamin K is required for proper functioning of the liver and help in clotting of bloods. जो विटामिन के होता है वो क्या करता है, हमारे जो लीवर है उसके प्रॉपर फंक्शन के लिए रिक्वायर्ड होता है और ये हमारे जो ब्लड का जो क्लोट बनता है उसके लिए हेल्पफुल है। जैसे कि माना किसी को चोट लग जाती है और वहाँ से फिर ब्लड बहना स्टार्ट हो जाता है, खून बहता रहता है, कुछ देर बाद अपने आप खून रुक जाता है। आप सभी ने नोट किया होगा सभी कि थोड़ी देर अगर कहीं से हमारी, अगर मान लो फिंगर पे कहीं कट लग जाता है तो थोड़ी देर तक वहाँ से ब्लड निकलता रहता है और कुछ देर बाद वो ब्लड रुक जाता है। तो ये किसकी वजह से होता है? ब्लड क्लोटिंग में विटामिन के की वजह से। अगर हमारे बॉडी में विटामिन के नहीं होगा, विटामिन के की डेफिशिएंसी होगी, तो हमारे खून का रुकना बंद नहीं होगा और इससे क्या होता है, डेथ भी हो जाती है। अभी देखो source of vitamin and minerals. भी विटामिन और मिनरल्स किन किन चीजों से मिलते हैं, तो ये देखो स्पिनच है, पालक है, कैबेज, बंद गोभी, कैरेट, गाजर है, पपाया है, राइप मैंगो है, राइप मतलब पके हुए मैंगो जो आम होते हैं, टोमेटो है, इन सबसे क्या मिलते हैं, विटामिन एंड मिनरल्स मिलते हैं। अभी देखो आपको टेबल बना के बता रखी है, ये टेबल लर्न करनी है आपको। इन टेबल में क्या है कि विटामिन ए किस, ए के सोर्सेज क्या क्या है, विटामिन ए किस किस से मिलता है, जैसे कि लीवर से, ग्रीन लीफी वेजिटेबल, जो ग्रीन जो पत्ते वाली सब्जी होती है, हरे पत्ते सब्जी और गाजर होती है, उनसे क्या मिलता है, विटामिन ए मिलता है। विटामिन बी किससे मिलता है, मिल्क से, एग से, मीट से, सीरियल्स जो भी अनाज है उनसे विटामिन बी मिलता है। विटामिन सी किससे मिलता है, सिट्रस फ्रूट। सिट्रस फ्रूट क्या होता है, जो खट्टे फल होते हैं, जैसे कि आंवला है, नींबू है, ठीक है, ऑरेंज है, गवावा है, इन सबसे क्या मिलता है? विटामिन सी मिलता है। Then next है विटामिन डी। विटामिन डी किससे मिलता है? दूध से, फिश से, लीवर ऑयल, एग। ये पूरी टेबल आपको यहाँ पे मेंशन कर रखी है, तो आपको ये टेबल पूरी लर्न करनी है कि इस विटामिन किससे मिलता है, इसके सोर्सेज क्या क्या है। अभी देखो नेक्स्ट मिनरल्स। मिनरल्स क्या होते हैं? We require a lot of minerals to keep our body healthy, fit and functioning properly. अभी देखो, अभी तक हमने जितने भी सब्सटेंसेस पढ़े हैं, जैसे लाइक कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है, विटामिन्स है, मिनरल्स है, ये सभी क्या है, ये हमारी बॉडी को प्रॉपर फंक्शन करने के लिए जरूरी होते हैं, ये हमारी बॉडी को हेल्दी रखते हैं। They are chemical compound required for growth as well as carrying out certain body function. ये जो भी केमिकल कंपाउंड्स है, ये क्या करते हैं, हमारे बॉडी की ग्रोथ के लिए हेल्पफुल होते हैं और इसके अलावा बॉडी को प्रॉपर फंक्शनेट करने के लिए जरूरी होते हैं। Our body require minerals such as, हमारी बॉडी में कौन कौन से मिनरल्स होते हैं, जैसे calcium, phosphorus, iron, iodine and sodium. These are very essential for our body. ये सभी हमारे बॉडी के लिए बहुत जरूरी है। अगर आपसे पूछे कौन कौन से मिनरल्स हमारे बॉडी के लिए जरूरी हैं, तो आप क्या बताओगे? Calcium, phosphorus, iron, iodine and sodium. ठीक है, आगे देखिए, Calcium and phosphorus are needed for the development of healthy bones and teeth. Calcium और फॉस्फोरस की जरूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि ये हमारी हड्डियों को और दांतों को हेल्दी रखते हैं। ठीक है, आयरन की देखो, अब iron is required in making our blood. जो ब्लड बनता है हमारे शरीर में, खून बनता है, उसमें क्या आयरन की जरूरत होती है। ठीक है, Iodine help our body to prepare thyroid hormone. Iodine किसमें हेल्प करता है कि हमारे बॉडी में जो थायराइड हार्मोन्स होते हैं उनको प्रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। Sodium and potassium help in maintaining the fluid balance in the body. Sodium और जो पोटेशियम होता है वो हमारी बॉडी के अंदर जो लिक्विड होता है, जो फ्लूइड होता है, उसको बैलेंस करके रखता है। Other minerals such as chlorine, copper, manganese, zinc are essential for many important biological reaction in our body. इसके अलावा भी बहुत से मिनरल्स है, जैसे कि क्लोरीन है, कॉपर है, मैग्नीशियम, ये सभी क्या है हमारी जो बॉडी के अंदर जो बायोलॉजिकल रिएक्शन चलती रहती है उन सब में हेल्पफुल है। अभी देखो, a higher amount of calcium is needed for growing children, nursing mother and elderly women. ज्यादा मात्रा में कैल्शियम की जरूरत किनको होती है? जो ग्रोविंग चिल्ड्रन है, जैसे कि बढ़ते हुए बच्चे हैं, बच्चों में जो वृद्धि होती है, जो उनका डेवलपमेंट होता है, ठीक है। उसके अलावा जो नर्सिंग मदर है, जो मतलब कि वो छोटे बच्चों को दूध पिलाते हैं, और उसके अलावा जो बूढ़ी वुमेन है, उनके लिए कैल्शियम की जरूरत ज्यादा होती है।
Vegetables like spinach, pulses, egg, milk and fruit contain minerals. देखो जो सब्जियां हैं जैसे कि दालें, दालें हैं, पालक है, एग है, मिल्क है, फ्रूट्स है, इन सब में मिनरल्स होते हैं। ठीक है, अभी आपको नीचे टेबल बना के दे रखी है कि मिनरल्स कौन से मिनरल्स के किस किस से सोर्सेज से हमें मिलता है। जैसे कैल्शियम मिल्क में, सबको पता है कि दूध में कैल्शियम होता है, तो ज्यादा से ज्यादा दूध पीना चाहिए, दूध से हमारी जो शरीर में कैल्शियम की पूर्ति होती है। मिल्क प्रोडक्ट्स, जो दूध से जो और बाकी के प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे दही बनता है, उसके अलावा पनीर बनता है, इन सबसे क्या होता है, कैल्शियम मिलता है। वेजिटेबल्स में होता है, अनाज में होता है, मीट, फिश, बीन्स, जो ग्रीन बीन्स आते हैं उनमें होता है। आयरन, आयरन के दे रखे हैं, देखो एग्स है, ग्राउंड नट्स है, जैसे मूंगफली है, पालक है, और जो हरी सब्जियां हैं उन सबसे आयरन मिलता है। ठीक है, इसके अलावा आयोडीन का दे रखा है, फॉस्फोरस का दे रखा है, तो इन सब की एक बार आप ये टेबल देख लेना। अभी आगे देखो, मिनरल्स के बाद आपका है वाटर। वाटर तो सब जानते हैं पानी क्या होता है, हम पानी पीते हैं, हमारी बॉडी को पानी की कितनी जरूरत होती है, बिना पानी पिए कोई जिंदा नहीं रह सकता। देखो about seventy percent weight of our body is water. हमारे जो शरीर है, हमारी जो बॉडी है, उसका सत्तर परसेंट जो वेट है वो पानी का होता है। It is required for all functions, ये सभी फंक्शंस के लिए पानी की जरूरत होती है। Water is an important constituent of body cell and most of the body process are mediated by it. पानी की जरूरत क्या होती है कि जो हमारे बॉडी सेल्स होते हैं उनके लिए बहुत जरूरी होता है पानी, और उसके अलावा जो हमारे बॉडी प्रोसेस होते हैं ये सभी पानी पे डिपेंड होते हैं। Water is not a food in itself but is an essential part of our diet. पानी अपने आप में एक भोजन नहीं है, लेकिन यह हमारी जो भोजन है उसका जो हमारी जो डाइट है उसका एक जरूरी पार्ट है, हिस्सा है। Water help in the absorption of nutrient from the food. जो पानी होता है वो क्या करता है कि जो फूड, जो भोजन होता है उसमें से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करता है। It help in transport, transportation of nutrients throughout the body. और ये हमारे बॉडी के अंदर जैसे कि हमने कोई भोजन खाया है उसके अंदर जैसे कार्बोहाइड्रेट को अलग कर दिया, फैट्स को अलग कर दिया, विटामिन्स को अलग कर दिया, उसके बाद उनको, उनको बॉडी के अंदर अलग-अलग मतलब उनका ट्रांसपोर्ट का काम करता है कि अलग-अलग हिस्सों के अंदर भेजने का काम पानी के थ्रू होता है। It is required for the maintenance of proper body temperature. और ये हमारे जो बॉडी का जो टेम्परेचर होता है उसको मेंटेन करके रखता है। Excretion of waste in the form of sweat and urine require water. जो हम वेस्ट is, जो वेस्ट होता है हमारी बॉडी का, वो उनको यह पसीने, स्वेट मतलब पसीने, एंड यूरिन के थ्रू, टॉयलेट के थ्रू वो उसको बाहर निकाल देता है। ठीक है, आपको यहाँ पे एक्टिविटी बता रखी है 2.4, उसमें क्या बताया है कि जैसे कि कोई फूड आइटम आपने लिया, कोई वेजिटेबल फ्रूट्स है, उसका आपने वेट किया और उस वेट में क्या होता है, जैसे पहले जो वेट आता है आप उस वेट को नोट करो, उसके बाद आप उस वेजिटेबल को 3 या 4 दिन के लिए सनलाइट में छोड़ दो। उसके बाद क्या होता है कि जो सनलाइट की वजह से वो सब्जियां वगैरह थोड़ी मुरझा जाती है, उनका जो पानी होता है वो क्या होता है, उनका पानी उसके मतलब कि वो सूख जाता है पानी। और उसके बाद क्या होता है कि उनका जो वेट होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखो, body water content may go down due to excess sweating and diarrhoea. Sweating क्या होती है, आगे देखो, अगर हमारी बॉडी के अंदर जो पानी होता है अगर उसकी कमी हो जाती है, जैसे कि ज़्यादा पसीना आना या फिर डायरिया दस्त हो जाना, उससे क्या होता है हमारी बॉडी के अंदर पानी की कमी हो जाती है, ठीक है। या फिर ज़्यादा वोमिटिंग आना, उल्टी आना, इससे क्या होता है कि जो वो पानी होता है वो मिनरल्स, बाकी मिनरल्स के साथ वो बाहर आ जाता है। इससे पेशेंट को क्या हो जाता है, डिहाइड्रेशन हो जाता है, ठीक है। पानी की कमी क्या कहलाती है, dehydration. Dehydration of the body leads to muscles cramp. Dehydration होने से क्या होता है कि जो हमारी बॉडी की जो हमारी जो मसल्स होती है उनमें क्रैम्प्स आ जाता है, मतलब उनमें ऐंठन आ जाती है। In such situation one should drink O R S. आपने देखा होगा कभी आपको जैसे उल्टी या दस्त हो जाते हैं तो ओ आर एस पिलाया जाता है। ओ आर एस एक लिक्विड, एक पाउडर होता है जो पानी के अंदर उसको मिला के पिलाया जाता है। उसके अंदर क्या होता है, जैसे water, lemon juice, salt and sugar होता है, और वो क्या करता है हमारी बॉडी को इंस्टेंटली प्रिपेयर करता है, ठीक है। आज हमने fat, vitamin, minerals and water पढ़ा है। नेक्स्ट चैप-, नेक्स्ट जो चैप्टर में बचा है वो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ तक आपको पढ़ाया है, आप उसको एक बार रिवीजन कर लें, ठीक है। Thank you.